हेलो साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम UPSSSC जो आपका वीडियो का 27 जून 2023 में पहली पाली में जो पेपर हुआ है, आज हम इसमें हिंदी के जितने भी 50 क्वेश्चन पूछे गए हैं, कितने 50 क्वेश्चन पूछे गए थे साथियों, इसमें सभी क्वेश्चनों को इस वीडियो में करने वाले हैं। साथियों, आप आंसर मिला सकते हैं और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे आपके साथी, भाई बहन, रिश्तेदार हैं, जितने भी हैं चाहने वाले, सब इसका फ़ायदा उठा सकें। और साथियों, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। साथियों, मैं आपको बता दूं, याद दिला दूं कि इसमें जो नेगेटिव मार्किंग थी 1/2 की थी, यानी 2 क्वेश्चन गलत होने पर एक सही क्वेश्चन काट दिया जाएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला, इसमें पूछा गया है अभिष्ट का सही संधि विग्रह है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है, इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों, मैं आपको बता दूं, अगर आपको धुंधला दिखाई दे रहा हो तो मेरी आवाज़ से आप पहचान लेना ये क्या लिखा हुआ है। अगर नहीं दिखाई देता है तो एडजस्टमेंट करना इसमें। साथियों, इनमें से करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी अभि प्लस इष्ट। अगला क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं। इसमें पूछा है अपादान कारक युक्त वाक्य है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन से पढ़ के सही आंसर आपको बताना है, इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही इसका correct answer option number D हो जाएगा, यानी छत से उतरी हुई लता मुरझा गई है, इसमें अपादान कारक है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 3। 3 में पूछा है निम्नलिखित में नाम धातु क्रिया का प्रयोग किस विकल्प में है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है, इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर 3 का correct answer option number B हो जाएगा, यानी माँ नौकरानी से बर्तन धुलवाती है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 4। 4 में पूछा है निम्न में से अत्याचार शब्द में कौन सा उपसर्ग है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 4 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही इसमें correct answer option number C हो जाएगा, यानी अति, अति इसमें उपसर्ग है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 5। 5 में पूछा है किस विकल्प में विलोम युग्म सही नहीं है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 5 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर 5 का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी सदवा इंटू निर्धवा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 6। 6 में पूछा है यथाशक्ति का सही विग्रह क्या होगा। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 6 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर 6 का correct answer option number B हो जाएगा, यानी शक्ति के अनुसार। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 7। 7 में पूछा है अपूर्ण भूतकाल का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है, इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों, इनमें से correct answer option number B हो जाएगा, यानी अभूतपूर्व काल है इसमें ज्ञान।
ज्ञान रो रहा है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 8। 8 में पूछा है निम्नलिखित में से किस रस का स्थायी भाव रति है। चार ऑप्शन लिखे हैं, चार ऑप्शनों से पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। साथ ही इसमें किस रस में स्थायी भाव, किस रस का स्थायी भाव रति होता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी श्रृंगार रस का जो स्थायी भाव होता है वह रति होता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 9। 9 में पूछा है मुद्रित महीपते मंदिर आए, सेवक सचिव समुंत बुलाए, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है। चार ऑप्शन लिखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 9 का सही आंसर क्या होगा। साथ ही इसका correct answer option number D हो जाएगा, इसमें अनुप्रास अलंकार है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 10। 10 में पूछा है फूले कांस सकल महे छाई, जनु वर्षा ऋतु प्रकट बढ़ाई, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है। चार ऑप्शन लिखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 10 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर 10 का correct answer option number C हो जाएगा, इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 11। 11 में पूछा है किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त शब्द सार्थक नहीं है। चार ऑप्शन लिखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 11 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 11 का correct answer option number A हो जाएगा, यानी जो सब कुछ जानता है वह बहुज्ञ कहलाता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 12। 12 में पूछा है जहाँ जाया न जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 12 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर 12 का correct answer option number D हो जाएगा, यानी अगम्य। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 13। 13 में पूछा है उन्मीलन शब्द का विलोम निम्न में से क्या है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 13 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर 13 का correct answer option number B हो जाएगा, यानी निमीलन। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 14। 14 में पूछा है राम को रूप निहारते जानकी कंकन के नग की परछाई, पंक्ति में कौन सा रस है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही इसका correct answer option number B हो जाएगा, इसमें श्रृंगार रस है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 15। 15 में पूछा है निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी सही है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर 15 का correct answer option number A हो जाएगा, यानी ज्योत्सना। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 16, किस विकल्प में सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची हैं। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 16 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही 16 का correct answer option number B हो जाएगा, इसमें जो पर्यायवाची हैं वृक्ष, द्रुम, विपट। ये साथियों सही पर्यायवाची हैं। आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 में पूछा निम्न में से कौन सा शब्द सागर का पर्यायवाची नहीं है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 17 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों 17 का correct answer option number D हो जाएगा, यानी निर्जर। क्वेश्चन नंबर 18 में पूछा निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 18 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर 18 का correct answer option number A हो जाएगा, यानी पाषाण। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 19 में पूछा है निम्नलिखित में से चिक्कण शब्द का तद्भव शब्द कौन सा है। चार ऑप्शन देखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 19 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 19 का correct answer option number B हो जाएगा, यानी चिकना। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 20 में पूछा है परिवार शब्द का तत्सम रूप क्या है। चार ऑप्शन देखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। साथियों परिवार शब्द का तत्सम रूप पूछा गया है, इसका correct answer option number C हो जाएगा, यानी परे पदा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 21 में पूछा है गुप्तचर इस शब्द के लिए कौन सा वाक्यांश सही है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन से पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 21 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों 21 का correct answer option number B हो जाएगा, यानी छिपकर टोह लेने वाला। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 22 में पूछा है कि किए गए उपकार को न मानने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 22 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों 22 का correct answer option number B हो जाएगा, यानी कृतज्ञ। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 23 में पूछा गया है निम्न में से समिति शब्द का बहुवचन क्या होगा। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। समिति शब्द का पर्यायवाची बहुवचन क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा समितियां। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 24 में पूछा है हाथ कंगन को आरसी क्या लोकोक्ति का अर्थ क्या है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 24 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 24 का correct answer option number D हो जाएगा, यानी प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 25 में पूछा है मन मढ़ंत शिष्टता और घबराहट इन शब्दों के लिंग बताइए। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 25 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों 25 का correct answer option number A हो जाएगा, यानी पुल्लिंग व स्त्रीलिंग दोनों, स्त्रीलिंग एक पुल्लिंग एक स्त्रीलिंग। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 26 में पूछा है एक लाठी से हाँकना मुहावरे का अर्थ क्या है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 26 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर 26 का correct answer option number B हो जाएगा, यानी अच्छे बुरे का अंतर न करना। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 27 में पूछा है कौन सा शब्द तद्भव है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 27 का करेक्ट आंसर क्या होगा?
साथियों क्वेश्चन नंबर 27 का correct answer option number D हो जाएगा, यानी खजूर। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 28। 28 में पूछा है इनमें से एक वचन बहुवचन का कौन सा युग्म सही नहीं है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से सही आंसर आपको बताना है, इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों इसका correct answer option number B हो जाएगा, यानी आंसू आंसुओं। आगे देख लेते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर 29। 29 में पूछा है किस विकल्प में शब्द युग्म का अर्थभेद सही है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों इसमें 29 का correct answer option number A हो जाएगा, यानी अपरा अपार दूसरी जिसे पार न किया जा सके, यानी अपार का मतलब हो जाएगा या दूसरी, अपार का मतलब हो जाए अपार, और अपार का मतलब हो जाए जिसे पार न किया जा सके। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 30। 30 में पूछा है श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द युग्म आकार आगार का उचित अर्थ है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 30 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों आपको जो आकार का अर्थ हो जाएगा आकृति और आगार का अर्थ हो जाएगा धाम। इसका correct answer option number B हो जाएगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 31। 31 में पूछा है निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य का उदाहरण कौन सा है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 31 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों 31 का correct answer option number D हो जाएगा, यानी यह वही भारत देश है जिसे कभी सोने की चिड़िया कहा जाता था। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 32। 32 में पूछा है निम्नलिखित दोनों वाक्यों की संपूर्ण शुद्धता के विषय में कौन सा विकल्प सही है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 32 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही इसका correct answer option number D हो जाएगा, यानी इसमें पहला कहा गया है इसमें हमको हमारे पूजनीय अनुभवों का सदा सम्मान करना चाहिए। सेकंड कहता है उसे मृत्युदंड की सजा दी जानी चाहिए थी। इनमें से करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, या दोनों वाक्य अशुद्ध हैं। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 33। 33 में पूछा है गाल बजाना मुहावरे का अर्थ क्या है। चार ऑप्शन देखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 33 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर 33 का correct answer option number A हो जाएगा, यानी डींग मारना। आगे देख लेते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर 34। 34 में पूछा है नरेश घर गया, उसने माँ को देखा, वाक्य संश्लेषण द्वारा निर्मित संयुक्त वाक्य होगा। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 34 का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों क्वेश्चन नंबर 34 का correct answer option number A हो जाएगा, यानी नरेश घर गया और उसने माँ को देखा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 35। 35 में पूछा है अनुकरणीय शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है, इनमें करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही इसका correct answer option number D हो जाएगा, इसमें ई प्रत्यय लगा हुआ है। आगे देख लेते हैं, निम्नलिखित अनुच्छेद को पढ़िए और पूछे गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। साथियों ये आपके सामने गद्यांश है, आपको गद्यांश पढ़ना है और क्वेश्चन नंबर 36 से लेकर 40 तक के आंसर देने हैं। आइए साथियों इस वीडियो में हम क्वेश्चनों को देखते हैं। इस गद्यांश को आप पढ़ लेना। क्वेश्चन नंबर 36 है, 36 में पूछा है जब चींटियां एक साथ जाती हैं तो खाली स्थान वाक्य पूरा कीजिए, यानी खाली स्थान की जगह पर क्या आएगा। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 36 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों 36 का correct answer option number D हो जाएगा, यानी अपने से बड़े आकार के जीवों को चट कर जाती हैं। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 37। 37 में पूछा है अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता, लोकोक्ति का अर्थ है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 37 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों 37 का correct answer option number C हो जाएगा, यानी अकेला व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 38। 38 में पूछा है इस गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक लिखिए। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 38 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों 38 का correct answer option number C हो जाएगा, यानी संगठन में शक्ति है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 39। 39 में पूछा है तिनके की क्या विशेषता है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही इसका correct answer option number A हो जाएगा, यानी जब तिनका संगठित होकर रस्सी बन जाता है तब इससे बलशाली हाथी भी बन जाता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 40। 40 में पूछा है बूंदों के मेल का क्या महत्व है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर 40 का correct answer option number B हो जाएगा, यानी बूंदों के मेल से सागर का निर्माण होता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 41। 41 में पूछा है ओष्ठ्य वर्ण किस विकल्प में है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 41 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर 41 का correct answer option number C हो जाएगा, यानी प फ ब भ, ये आपके ओष्ठ होठ से बोले जाने वाले वर्ण हैं या ओष्ठ्य वर्ण कहलाते हैं। आगे क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 42। 42 में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा स्वर संधि का भेद नहीं है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 42 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 42 का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, या अनादि। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 43। 43 में पूछा है रसखान कवि किस भाषा के कवि थे। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 43 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों ये correct answer option number D हो जाएगा, यानी खड़ी बोली के। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 44। 44 में पूछा है हिंदी की उपभाषाओं की संख्या है। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 44 का करेक्ट आंसर क्या होगा?
साथियों 44 का correct answer option number C हो जाएगा, यानी 5 है। यानी उपभाषा कितनी है? हिंदी की उपभाषा है 5। क्वेश्चन नंबर 45, 45 में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सी कहानी प्रेमचंद द्वारा रचित नहीं है? चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है, इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों क्वेश्चन नंबर 45 का correct answer option number A हो जाएगा, यानी ताई। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 46। 46 में पूछा है अध्यक्ष महानगर पालिका को लिखे गए पत्र को किस प्रकार का पत्र कहेंगे? चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 46 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 46 का correct answer option number A हो जाएगा, यानी औपचारिक पत्र कहेंगे। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 47। 47 में पूछा है निम्नलिखित दोहा किसका है? माला तो कर में फिरे जीव फिरे मुख माहे, मनुआ तो चहु दिश फिरे यह तो सुमिरन माहे। चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 47 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर 47 का correct answer option number C हो जाएगा, यानी कबीरदास। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 48। 48 में पूछा है भाषा का कौन सा कौशल सबसे पहले बच्चा सीखता है? चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 48 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों 48 का correct answer option number A हो जाएगा, यानी सुनना और समझना। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 49। 49 में पूछा है निम्नलिखित में से किस विकल्प में अनुनासिक का प्रयोग है? चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 49 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों 49 का correct answer option number A हो जाएगा, यानी चांद और सांस। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 50। 50 में पूछा है राहुल सांकृत्यायन ने लेखन के लिए निम्नलिखित में से किस विधा को विशेष रूप से पसंद किया है? चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 50 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों 50 का correct answer option number B हो जाएगा, यानी यात्रा व्रत। साथियों हिंदी के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे इस वीडियो में, इस पेपर में, सभी हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।